हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पर आने के लिए। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Privy Council. Privy Council के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। और जब मैं आपको लीगल हिस्ट्री पहले पढ़ा रहा था तो बहुत बार आता था अपील जाएगा Privy Council में, अपील जाता है Privy Council में, ऐसा बहुत बार आपने पढ़ा होगा। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, आपने जब सबसे पहले पढ़ा था सेवन सेवनटीन ट्वेंटी सिक्स में मेयर कोर्ट, उस टाइम पे भी आपने पढ़ा था कि मेयर कोर्ट से अपील जाता था कहाँ पे, Privy Council. फिर आपने देखा सुप्रीम कोर्ट फोर्ट विलियम कलकत्ता में जो सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, वहाँ से भी कहाँ पे जाता था, वहाँ से भी जाता था Privy Council अपील। फिर उसके बाद आपने देखा कि मद्रास में, बॉम्बे में भी सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट होता है, वहाँ से भी अपील जाता है Privy Council. फिर उसके बाद आपने देखा कंपनी के कोर्ट, कंपनी का कोर्ट कौन सा था, सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत। तो ये जो सदर दीवानी अदालत, सदर निजामत अदालत है, मतलब सदर अदालत से भी आपने देखा था जो अपील है किधर पे जाता है भाई, Privy Council में। तो ये आपने पूरा देखा था। बाद में फेडरल कोर्ट से भी अपील जाता था Privy Council में। तो हम लोग अभी के लिए इतना ही रहने देते हैं, हम लोग इसको लास्ट में देखेंगे। इंडिया से जो इंडियन कोर्ट से जो अपील जाता था Privy Council में, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे लास्ट में। अभी हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले सर ये जो Privy Council आप इतना बोले जा रहे हो तभी से, ये Privy Council होता क्या है, सबसे पहले हम लोग इसको देखेंगे Privy Council क्या होता है। देखो लीगल हिस्ट्री में यहाँ से कभी-कभी मैं जहाँ तक क्वेश्चन देख पाता हूँ यूनिवर्सिटीज़ का, तो यहाँ से क्वेश्चन आता है और एक साल छोड़ के एक साल, अगले साल, ऐसे करके यहाँ से क्वेश्चन आता है। लेकिन रेगुलेटिंग एक्ट सबसे क्वेश्चन आता ही आता है और लॉर्ड कॉर्नवालिस के रिफॉर्म, वहाँ से तो क्वेश्चन आना ही आना है। ये सब टॉपिक से क्वेश्चन आता, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन आता है, इसलिए आप इसको इंपॉर्टेंट टॉपिक के रूप में पढ़ना। चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है, Privy Council है क्या, what is Privy Council. देखो Privy Council क्या है, Privy Council देखो नाम से क्लियर, यदि काउंसिल है ना तो इस तरह से कुछ लोगों, यहाँ पे देखो कुछ लोगों का ना ग्रुप होगा, है ना। काउंसिल है तो ऑब्वियसली कुछ लोग होंगे इसमें, काउंसिल से अपने को ये समझ में आता है कुछ लोग होंगे, इतने अप, अपने को पता है ना। देखो Privy Council कुछ नहीं था, बस एक जुडिशियल बॉडी था। Privy Council क्या था, कोई पूछे तो बताना आप उसको कि जुडिशियल बॉडी था। और Privy Council में अपील्स आता था। जैसे यहाँ पे देखो एक Privy Council, ये समझ लो Privy Council है, ये मैंने एक्चुअली विकीपीडिया से फोटोज को लिया है। तो Privy Council को जब आप गूगल पे डालोगे तो वहाँ पे एक फ़ोटो ये से आता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया आपको समझना, अंडरस्टैंडिंग के लिए, बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो ये समझ लो Privy Council है, ये क्या है, एक जुडिशियल बॉडी है।
जुडिशियल बॉडी बेसिकली क्या होता है? जुडिशियल बॉडी आप ये समझ सकते हो, जब किसी भी बॉडी को जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन करने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलता है, जैसे मान लो यहाँ पे Privy Council को जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है, तो Privy Council क्या कहलाएगा? जुडिशियल बॉडी। देखो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाल रखा है, यदि आपको प्रॉब्लम हो आप बाद में भूल ना जाओ, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया। जब इस जब भी अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसका पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एनीवे आप टेलीग्राम चैनल पे जाके Lawyer Prashant लिखोगे, वहाँ पे आपको टेलीग्राम चैनल पे भी ये पीडीएफ मिल जाएगा। मैं वैसे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड डायरेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो Privy Council जुडिशियल बॉडी है और इस जुडिशियल बॉडी में क्या आता है सर? अपील आता है। क्या आता है? अपील आता है। अब अपील कहाँ से आएगा? ब्रिटिश, देखो ब्रिटिश लोगों का जहां जहां कॉलोनी था, जैसे मैं यहाँ पे एक पिक्चर लगाया आपके लिए, देखो जैसे ये ब्रिटिश कॉलोनी था, इंडिया ये कॉलोनी था, यहाँ सऊदी साउथ अफ्रीका कॉलोनी था, नाइजीरिया था, ऐसा बहुत सारा कंट्री था, जो केनिया था, ये बहुत सारा ऐसा कंट्री था, ऑस्ट्रेलिया, ऐसा बहुत सारा कंट्री था जो ब्रिटिश कॉलोनी था। ये रहा आपका ब्रिटिश इंग्लैंड, ठीक है, ये इंग्लैंड के अंदर ये सब सारे कॉलोनी थे इंग्लैंड के, है ना। तो यहाँ से कोर्ट का अपील जाता था, ठीक है, यहाँ से सारे कोर्ट के सारे कोर्ट के जो अपील है कहाँ जाएंगे भाई? यहाँ इंग्लैंड में Privy Council में, ठीक है। इंग्लैंड में Privy Council एक जुडिशियल बॉडी है जो कि अपील सुनता था वेरियस ब्रिटिश कॉलोनी के कोर्ट से। अभी देखा ना इंडिया, देखो इंडिया क्या था? ब्रिटिश कॉलोनी था। और यहाँ पे मैंने तीन चार कोर्ट का भी आपको एग्जाम्पल बताया था, जैसे मेयर कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, सदर कोर्ट, ये सब कोर्ट से अपील जाता था कहाँ पे भाई? Privy Council में। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। देखो यहाँ पे दो, दो तीन मैंने पिक्चर लगाया है, और आपको यदि ये समझ में नहीं आ रहा हो कि उस टाइम पे कहाँ कहाँ पे ब्रिटिश एम्पायर था, तो यहाँ पे एक पिक्चर है, आप इसको देखिएगा तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये सारा पिक्चर्स आप यहाँ पे देख रहे हो, इससे आइडिया हो जाएगा। ये एक एग्जाम्पल है, इस तरह से करके ही Privy Council होते थे, है ना। देखो यहाँ से हम लोग को पढ़ने के बाद थोड़ा सा ये आइडिया तो लग चुका है, Privy Council सर एक जुडिशियल बॉडी है जहां पे वेरियस ब्रिटिश कॉलोनी, जहां जहां ब्रिटिश कॉलोनी वहां पे जो कोर्ट्स होता होगा उस कोर्ट से अपील आता था Privy Council. इतना ही जानना है अभी आपको। और एक बात मैं आपको बता देता हूं, ये जो Privy Council है, ये जो आपने देखा ये Privy Council, ये क्या करता है, ये Privy Council जो आपने देखा, ये किंग को, किंग को एडवाइस भी करता है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में किंग को ये एडवाइस करता है। Privy Council का एक और काम था किंग को एडवाइस करना एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में, इसलिए हम लोग बोलते हैं Privy Council एक तरह का एडवाइजरी बॉडी भी था, एडवाइस करने का ये काम करता था, इसीलिए हम लोग इसको बोलते हैं एडवाइजरी बॉडी। चलो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं Origin of Privy Council. देखो आप अभी क्या पढ़ोगे, Privy Council जो अभी आपने पढ़ा, ये Privy Council में जो यहाँ से बहुत सारे कोर्ट्स का अपील जाता था, ये आखिर Privy Council आया कैसे, ओरिजिन क्या है इसका। जैसे ओरिजिन को समझना चाहते हो आप तो ऐसे समझो, गंगा का ओरिजिन क्या, गंगोत्री, गंगोत्री से निकला है। तो आप यहाँ पे ये पढ़ोगे Privy Council निकला कहाँ से, है ना, Privy Council निकला कहाँ से, सिंपल। तो इसको समझने के लिए ना, इस Privy Council के आपको यदि हिस्ट्री को समझना है, Privy Council के आपको यदि ओरिजिन को समझना है, आपको थोड़ा सा क्या समझना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा इंग्लैंड का हिस्ट्री। किसका हिस्ट्री समझना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा आपको इंग्लैंड का हिस्ट्री समझना पड़ेगा। अब इंग्लैंड का हिस्ट्री समझने के लिए आप क्या करो, देखो इंडिया में जैसे एक आप देख पढ़ते हो ना ब्रिटिश पीरियड, उसी तरह से आप पढ़ते हो मुगल पीरियड, पढ़ते हो ना, तो सेम इसी तरह से इंग्लैंड में भी, जैसे शुरू से इंग्लैंड समझ लो कि आप शुरू से इंग्लैंड दूसरे पे ही रूल नहीं करता था, एक टाइम इंग्लैंड पे भी फ्रांस का रूल हुआ करता था, एक टाइम पे फ्रांस का भी रूल हुआ करता था। कब? 1066 एडी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। इस टाइम पे, इस टाइम पे ब्रिटेन पे भी रूल होता था किसी और कंट्री का, जैसे कि फ्रांस का, है ना। आप हमेशा से ये मत समझना कि ब्रिटेन लोग पे रूल करते थे, ब्रिटेन पे कोई रूल नहीं करता था, ब्रिटेन पे भी रूल करता था। अभी आप देखोगे ब्रिटेन पे कौन रूल करता था, तो ब्रिटेन पे नॉर्मन्स रूल करते थे, नॉर्मन्स, ठीक है। नॉर्मन्स किस पे रूल करते थे सर? इंग्लैंड पे, ठीक है। इंग्लैंड पे भी कोई रूल किया है, वो कौन थे? नॉर्मन्स थे, ठीक है। ये बहुत लोगों को नहीं पता होगा शायद, यदि आप पहली बार पढ़ रहे हो तो। तो देखो, अब मैं थोड़ा सा ना आपको ब्रिटेन का इतिहास जब बताऊंगा तब आपको समझ में आएगा कि Privy Council निकला कैसे है, ठीक है। और आपको यदि ये चीज़ को समझना है तो आपको थोड़ा सा नॉर्मन्स के बारे में समझना पड़ेगा, ये नॉर्मन्स कौन होते थे, ठीक है। तो Privy Council का जो हिस्ट्री है ये उतना ही पुराना है जितना नॉर्मन्स का हिस्ट्री है, ठीक है। देखो नॉर्मन्स, ये फ्रांस वाला जो आप एरिया देख रहे हैं, मैप पे देखो सारे लोग, ये जो फ्रांस वाला आप एरिया देख रहे हो, ये, ये देखो, ये है आपका इंग्लैंड, ये वाला है रीजन आपका इंग्लैंड, ये स्कॉटलैंड और इधर है आयरलैंड, ठीक है। तो ये जो इंग्लैंड है, यहाँ से ये लोग जाके इस पे क्या करते हैं, 1066 एडी में यहाँ पे जाके कॉन्कर्ड कर लेते हैं, किसको? इंग्लैंड को। ये जो नॉर्मन्स लोग थे, जैसे हमारे यहाँ आके मुगल्स लोग कॉन्कर कर लिए इंडिया को, उसी तरह से ये नॉर्मन्स लोग जो फ्रांस के थे, ये जाके किसको कॉन्कर कर लेते हैं? इंग्लैंड को।
I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। देखो जब नॉर्मन्स लोग यहाँ से जाके इंग्लैंड जाते हैं तो यहाँ पे ऑब्वियसली ये लोग रूल करेंगे, रूल करेंगे तो गवर्नमेंट लब बनाएंगे ना भाई, गवर्नमेंट बनाएंगे। और जो नॉर्मन्स थे ये क्या स्टैब्लिश करते हैं यहाँ पे, एक बहुत स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करते हैं। कौन सा गवर्नमेंट भाई? Central government. जैसे हमारे यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, उसी तरह से एक गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट। I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट, ये सेंट्रल गवर्नमेंट हैंडल क्या क्या करता था? एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, जो कि गवर्नमेंट का, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट है, लगा हुआ गवर्नमेंट है, मतलब ये गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट का फंक्शन ही तो होता है एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशियल। तो सिंपल आप इतना डिटेल मत करो, आप सिंपल ये समझो ये नॉर्मन्स लोग थे, यहाँ से जाके ये लोग थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी में जाके इंग्लैंड को कॉन्कर करते हैं और यहाँ पे गवर्नमेंट बनाते हैं। सिंपल गवर्नमेंट बनाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट क्या क्या हैंडल करेगा? लेजिस्लेचर करेगा, क्या क्या हैंडल करेगा सर? लेजिस्लेचर करेगा, एग्जीक्यूटिव करेगा, जुडिशियल करेगा, ये सब फंक्शंस करेगा नॉर्मल। यहाँ तक I hope कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप एक फोटो देख रहे होगे, पिक्चर्स दिख रहा होगा आपको, है ना। आपने यहाँ तक यदि पढ़ लिया हिस्ट्री तो अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, है ना। अभी हम लोग पढ़ चुके हैं कि अभी हम लोग कहाँ पे हैं, अभी हम लोग हैं थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी और थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी में इंग्लैंड पे कौन कौन कर, कर लिया है, कौन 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 कर लिया है, इसको हम लोग बोलते हैं विलियम कॉन्क्वेस्ट, ठीक है। तो मतलब नॉर्मन्स जाके, ये जो आपने अभी नॉर्मन्स पढ़ा था ना, ये नॉर्मन्स जाके क्या करते हैं सर, ये नॉर्मन्स जाके इंग्लैंड पे कब्जा कर लेता है। अभी तक का इतिहास हम लोग ने ये पढ़ा और अभी, अभी हम लोग थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी में हैं, ठीक है। अभी हम लोग इंग्लैंड का इतिहास पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा मैं बताऊंगा, ठीक है, तभी आपको कैसे ये ओरिजिन हुआ, कैसे निकला है, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। Privy Council का उतना ही पुराना इतिहास है जितना पुराना ये नॉर्मन्स लोगों का, इनका, इनका, ठीक है। चलो देखो, जब ये लोग नॉर्मन्स लोग इंग्लैंड पहुंचे, वहां पे गवर्नमेंट बनाए होंगे, गवर्नमेंट फॉर्म किए होंगे, है ना। देखो गवर्नमेंट जब फॉर्म किए ये लोग, ये लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक छोटा सा काउंसिल बनाते हैं, ठीक है। एक छोटा सा ये लोग यहाँ पे काउंसिल फॉर्म करते हैं। जैसे यहाँ पे आप एक पिक्चर देख रहे हो, मेरे जस्ट फोटो के नीचे यहाँ पिक्चर देख रहे हो ना, इसी तरह से एक काउंसिल बनाते हैं और उस काउंसिल को हम लोग क्या बोलते थे, कूरिया रेगिस।
Curia C U R I A, ठीक है, अपने हिसाब से आप प्रोनाउंस करना, लैटिन वर्ड है तो लैटिन तो मैं हूँ नहीं, तो आप उस हिसाब से अपने को प्रोनाउंस कर लेना। कुरिया रेगिस, जिसको हम लोग बोलते थे किंग कोर्ट्स। कुरिया रेगिस का क्या मतलब होता था? King court. एक स्मॉल काउंसिल फॉर्मेशन हुआ, उसका नाम था कुरिया रेगिस, जिसको हम लोग बोलते थे किंग कोर्ट। अब ये किंग कोर्ट, जैसे आप ये देख रहे हो किंग कोर्ट है, ये हो गया मान लो कुरिया रेगिस, क्यूरिया रेगिस हो गया, ये किंग कोर्ट है। और इसमें कौन कौन होंगे? फिडवल लॉर्ड होंगे, और जो किंग्स होंगे, किंग के रॉयल पैलेस में जो जो कुछ इंपॉर्टेंट लोग होंगे वो इसमें होंगे। सिंपल है, इसमें फिडवल लॉर्ड्स होंगे और जो किंग का कुछ इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स है वो इसमें मेंबर होंगे। और ये सारे लोग मिलकर क्या फॉर्म कर रहे हैं? क्यूरिया रेगिस। और क्यूरिया रेगिस क्या हो गया एक तरह का सर? किंग कोर्ट। क्या हो गया एक तरह का? King court. I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको, है ना। और ये लोग क्या करते थे, ये लोग जो अभी देखा आपने, ये लोग क्या करते थे एडमिनिस्ट्रेशन और लीगल मैटर्स में, कौन सा भाई? एडमिनिस्ट्रेशन में और लीगल मैटर में, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन एंड लीगल मैटर में किंग को एडवाइस करते थे। ये एक छोटा सा स्मॉल काउंसिल था जिसका नाम था कुरिया रेगिस, जिसको हम लोग किंग कोर्ट्स भी बोलते थे। और ये क्या करता था, इसमें फ्यूडल लॉर्ड्स और जो किंग्स के रॉयल पैलेस में ऑफिशियल्स होते थे वो इसके मेंबर होते थे। और ये क्या करते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लीगल मैटर्स में किंग को एडवाइस करते थे। ये जो आप पूरा काउंसिल देख रहे हो, ये लोग क्या करते थे, एडवाइस करते थे एडमिनिस्ट्रेशन एंड लीगल मैटर में। देखो अब हम लोग यहाँ पे क्या बात करेंगे, इस काउंसिल के बारे में बात करेंगे। यही काउंसिल आगे चल के क्या बन जाएगा, Privy Council. कैसे बनेगा देखो, अभी अभी आप किस किस ईयर में हो, अभी आप 1066 एडी की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। और इंडिया में कब ये आते हैं, 1600 में, याद है ना आपको, चैप्टर ऑफ 1600, ठीक है। तो ये हम लोग लगभग 600 साल पहले की बात कर रहे हैं, जब इंडिया में ब्रिटिश आते हैं उससे 600 साल पहले की बात कर रहे हैं, ठीक है। I hope यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। देखो इनका जो ये काउंसिल था ना, स्मॉल काउंसिल, ये मैं पिक्चर से कनेक्ट करूंगा तो आपको समझ में अच्छे से आएगा। ये देखो इंग्लैंड, ये पूरा कंट्री है ना, ये डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे क्या करते थे कि मीटिंग करते थे, ठीक है, ध्यान रखना। कुरिया रेगिस जो था, ये जो किंग का कोर्ट था इंग्लैंड के, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे ये क्या करते थे सर, मीटिंग करते थे, ठीक है, ये मीटिंग करते थे। और ये दो तरह का काम करते थे, एक मीटिंग फॉर इंटायर क्यूरिया और meeting of the smaller curia, ठीक है, meeting of the entire curia और स्मॉलर क्यूरिया। अब देखो ये क्या करते थे, इंटायर क्यूरिया क्या होता था, ये जनरली मीटिंग जो करते थे ना फेस्टिवल के टाइम पे करते थे। फेस्टिवल पे टाइम पे जब मीटिंग करते थे तो उस मीटिंग को क्या बोलते थे हम लोग, इंटायर क्यूरिया।
देखो इंग्लैंड में तीन बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है, ईस्टर, वाइटसन, विटसन जिसको बोलते हैं, और क्रिसमस। ये तीन इंपॉर्टेंट फेस्टिवल पे जब ये लोग मीटिंग करते थे उसको क्या बोलते थे हम लोग, इंटायर क्यूरिया। जब ये लोग कभी भी मान लो कि <clears throat> जब मान लो कभी भी इन लोगों को day to day regular meeting करना है तो उसको क्या बोलते थे हम लोग, स्मॉलर क्यूरिया। सिंपल। जब इंपॉर्टेंट फेस्टिवल पे जब मीटिंग होता था तो उस मीटिंग को क्या बोलते थे, इंटायर क्यूरिया। जब normal day to day life पे कोई छोटा सा डिस्प्यूट आ गया, मान लो उस डिस्प्यूट को सॉल्व करना है तो मीटिंग बैठा लिए भैया, तो इस तरह का जो मीटिंग करते थे, छोटा छोटा मीटिंग हो गया, regular day to day administration पे बात होता था, रेवेन्यू मैटर से रिलेटेड या फाइनेंस मैटर से रिलेटेड कोई गवर्नमेंट के साथ बातचीत करना है तो उसके लिए जो मीटिंग होता था उसको हम लोग बोलते थे स्मॉलर कुरिया। ठीक है, I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। और इस मीटिंग में ना बहुत सारा नया नया लॉज पे बात होता था, जो डिस्प्यूट होता था उसको सॉल्व भी किया जाता था। देख रहे हो ये जो काउंसिल आप देख रहे हो, ये काउंसिल जब छोटा छोटा डे टू डे ये रेगुलरली मीटिंग करते थे ये लोग, और उसमें बहुत सारे डिस्प्यूट को भी सॉल्व करते थे। देखो अभी से इनका काम हो रहा है, धीरे धीरे ये लोग डिस्प्यूट भी सॉल्व करने लगे। पहले तो ये एडवाइस करते थे, पहले ये लोग किंग को एडवाइस करते थे, फिर धीरे धीरे यहाँ पे नया नया कानून बनने लगा और यहाँ पे रेवेन्यू से रिलेटेड बात, फाइनेंस से रिलेटेड बात, सब कुछ हो रहा है, आप देख रहे हो। और इसमें इसमें <clears throat> अभी हम लोग कहाँ हैं, फिर से मैं बता रहा हूँ, अभी कहाँ हम लोग, अभी हम लोग थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एटी में। <sighs> I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखो थोड़ा सा मैं आपको ना ये बता देता हूँ, स्मॉलर क्यूरिया में, स्मॉलर क्यूरिया में जो मीटिंग होता था, स्मॉलर मीटिंग जो होता था, इसमें लिमिटेड नंबर ऑफ लोग पीपल्स रहते थे। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ना, रॉयल ऑफिशियल्स रहते थे जिसमें किंग और किंग के जो मिनिस्टर्स होते थे वो होते थे, और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट होता था चांसलर का, वो भी होते थे। ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। और जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया ना, मैं मैं तो अभी बात कर रहा था थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी का, जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया, अभी आप बस वो काउंसिल ध्यान रखना, अभी जो मैंने आपको काउंसिल बताया था वो काउंसिल ध्यान रखना। और काउंसिल देखो धीरे धीरे जुडिशियल वर्क भी करने लगा है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्म हुआ था। आप सब सब बात को थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना तो आगे समझ में आएगा, और पीडीएफ को आप बार बार पढ़ना तो आपको ध्यान में हो जाएगा। ठीक है, अभी हम लोग देख रहे हैं ये जो आपने देखा कुरिया रेगिस, ये जो काउंसिल आपने देखा कुरिया रेगिस बेसिकली एक काउंसिल था। एक काउंसिल का क्या काम था, ये काउंसिल का काम था किंग को एडवाइस करना। ये बेसिकली एक एडवाइजरी काउंसिल था, ठीक है, जिसको क्या काम मिला था भाई, अरे यार क्या चला गया आंख में, सॉरी।
कुछ चला गया रहा आँख में। खैर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को आप लाइक कीजिए, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हो सके तो कमेंट कीजिए। कमेंट जब आप करते हो ना तो बहुत अच्छा लगता है मुझे, और एक एक कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं नया वीडियोस बनाता हूँ। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करोगे तो मुझे मोटिवेशन, देखो यूट्यूब एनीवे इतना पैसा वैसा कुछ मिलता है नहीं यहाँ से, तो बस आपका कमेंट और आपका जो प्यार मिलता है ना उससे मन करता वीडियोस बनाओ। छोटा सा चैनल है, यहाँ पे कुछ ऐसा मॉनेटरी वैल्यू तो जनरेट होता नहीं है, बस मैं आपके कमेंट्स पढ़ के वीडियो बना डालता हूँ। तो आप प्लीज़ कमेंट्स करो, आपको कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है, यदि कुछ फीडबैक देना तो आप वो भी दे सकते हो, है ना। तो कुरिया रीगस जो काउंसिल था, इसका मेन काम क्या था, किंग को एडवाइस देना, तो इसलिए हम लोग इसको बोलते थे एडवाइजरी कमिटी या सॉरी एडवाइजरी काउंसिल बोलते थे इसको। और इसका इंपॉर्टेंट काम क्या हो गया था, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन को देखना, है ना, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन को देखना। चलो हम लोग थोड़ा सा कहानी को और आगे बढ़ाते हैं और हम लोग चलते हैं हेनरी सेकेंड के टाइम पे। हेनरी सेकेंड के टाइम पे चलते हैं, ठीक है। आप अब देखो सवाल ये है, हेनरी सेकेंड <clears throat> का टाइम पीरियड, तो यहाँ पे देखो हेनरी सेकेंड का टाइम पीरियड लिखा हुआ है, आपने देख रहा है five March 1133 to 6 July 1189 तक। और ये किंग कब से कब तक रहते हैं, देखो किंग ऑफ इंग्लैंड ये रहते हैं 1154 से लेके इनके डेथ मतलब 11, तो बेसिकली हम लोग अभी 1154 के बाद से बात करेंगे, है ना, 1154 के बाद की बात करेंगे, 1154, ठीक है, ग्यारह सौ चौवन की बात बात करेंगे। अभी हम लोग पहले कहाँ पढ़ रहे थे, 1066 से थोड़ा सा आगे चलेंगे। और इस टाइम पे किसका रूल था, इंग्लैंड में किसका रूल था, हेनरी सेकेंड का। किसका रूल था भाई, हेनरी सेकेंड का। हेनरी सेकेंड के टाइम पे वो जो काउंसिल आपने पढ़ा था, वो काउंसिल का काम और भी तेजी से क्या होता है उस पे, देखो क्यूरिया रेगिस पे रिस्पॉन्सिबिलिटी था किसका, जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी था, जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी हेनरी सेकेंड के टाइम पे और भी ज्यादा बढ़ गया, और भी ज्यादा बढ़ गया। और क्यूरिया रेगिस का बेसिकली आप ये समझो दो पार्ट यहाँ से बन गया, ठीक है। जैसे कि एक पार्ट को हम लोग बोलते थे किंग इन पार्लियामेंट और एक को बोलते थे किंग इन काउंसिल, ठीक है। किंग इन पार्लियामेंट का मतलब हो गया कोर्ट्स ऑफ द इंग्लैंड, ठीक है। <clears throat> देखो अभी आपने 1154 के टाइम की बात करी, हेनरी सेकेंड के टाइम पे जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो था उस काउंसिल पे वो और भी ज़्यादा बढ़ गया, और भी ज़्यादा बड़ा हो गया, है ना। अब हम लोग थोड़ा सा और आगे चलेंगे, एक और रूलर के टाइम पे, एक और रूल के टाइम पे, जैसे हम हमारे यहाँ हुआ था ना ब्रिटिश रूल, मुगल रूल्स, उसी तरह से इंग्लैंड में भी रूल था किसका, अब हम लोग पढ़ेंगे इंग्लैंड पर जो रूल था, एक ट्यूडर रूल आया, ठीक है, ट्यूडोर, ट्यूडर रूल के, ट्यूडर रूल के टाइम पे, और ये ट्यूडर रूल का कब पीरियड था, अब इस पीरियड को ध्यान रखो, 1485 से लेके 1603 तक ये ट्यूडर रूल था। और इस रूल में भी क्यूरिया रीगस जो था, क्यूरिया रीगिस जो था, इस टाइम पे भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो अभी तक ये Privy Council नहीं बना है, देखो अभी तक ये Privy Council नहीं बना है, ये क्यूरिया रिगस करके एक काउंसिल है जो कि जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन देख रहा है। हम लोग इसमें बात कर लिए किसका किसका, हम लोग थाउजेंड एटी पी, जब थाउजेंड एटी पी में आप वीडियोस को देखो, हम लोग थाउजेंड सिक्सटी सिक्स एडी की बात की, उस टाइम पे विलियम कॉन्कर करते नॉर्मन्स के टाइम पे एक काउंसिल बना था जिसका काम था जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन देखना और किंग को एडवाइस करना। फिर आप देखें हेनरी सेकेंड के टाइम पे, अब आप देखोगे ट्यूडर रूल्स के टाइम पे फिफ्टीन सेंचुरी में क्यूरिया रीगस जो है एक, आ, एक किंग का ये एडवाइजर का काम करता है, ठीक है, किंग का ये एडवाइजर का काम करता है। देखो एक ऑर्डिनेंस आता है 1526 में, कब आता है भाई? 1526 में ऑर्डिनेंस ऑफ द काउंसिल 1526 आता है। और ये ऑर्डिनेंस क्या करता है, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल फंक्शंस दोनों को सेपरेट कर देता है, डिस्टिंग्विश करता है, किसके किसके बीच में, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियल फंक्शंस के बीच में, ठीक है। अब देखो एग्जीक्यूटिव वाला जो काम है वो कौन देखेगा, कौन देखेगा, किंग देखेगा, है ना। एग्जीक्यूटिव वाला, ये मैं कब की बात कर रहा हूँ, ट्यूडर रूल के टाइम पे फिफ्टीन सेंचुरी में क्या होता है, देखो एग्जीक्यूटिव वाला जो काम है, एग्जीक्यूटिव ब्रांच वाला जो काम है वो कौन करेगा, किंग करेगा। और वहीं पे जुडिशियल काम जो है, जुडिशियल काम जो है वो किसके पास रह जाएगा, वेस्टमिनिस्टर, जिसको आप ऐसे समझ सकते हो। वेस्टमिनिस्टर बेसिकली क्या है, जब आप इंग्लैंड जाओगे या लंदन जाओगे, आप गए हो तो ठीक है, नहीं गए हो तो समझ लो, जब आप वेस्टमिनिस्टर का मतलब क्या होता है, वो बेसिकली सेंटर पॉइंट है इंग्लैंड का, और वहाँ पे जितना सारा ऑफिशियल्स, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स, सारा कुछ वहीं पे है। वो क्लॉक देखते हो ना, छल्ला वाला गाना में आपने सुना होगा, जब तक है जान में मूवीज में देखा होगा, तो वो जो पूरा एरिया है ना वो वेस्टमिनिस्टर वाला एरिया है। बेसिकली वेस्टमिनिस्टर यहाँ पे आपको ये रेफर करा गया है ब्रिटिश पार्लियामेंट, ब्रिटिश पार्लियामेंट आपको रेफर करा गया है, ठीक है। <clears throat> तो अभी से समझो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव वाला काम किसके पास है, एग्जीक्यूटिव वाला काम चला गया है किंग के पास, और जुडिशरी वाला जो काम है ये कौन करेगा, judicial committee of the Privy Council, ठीक है, judicial committee of the Privy Council.
अब यहाँ से क्या होता है, ये जो ऑर्डिनेंस आता है ना 1526 में, ये डिस्टिंग्विश करता है एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल फंक्शंस को, और दोनों ब्रांच को, एक ब्रांच एग्जीक्यूटिव को किंग के पास और दूसरा ब्रांच को किसके पास ये दे देता है भाई, जुडिशियल वाला काम ये दे देता है judicial committee of the Privy Council. तो यहाँ से Privy Council का थोड़ा सा आप देखोगे, Privy Council यहाँ से आपको नजर आएगा, ठीक है। अब देखो क्या होने लगा सेवनटीन सेंचुरी में, थोड़ा सा और आगे हम लोग चलेंगे, फिफ्टीन सेंचुरी में हमने पढ़ा, अब हम लोग चलेंगे थोड़ा सा और आगे सेवनटीन सेंचुरी में। सेवनटीन सेंचुरी में जो इंग्लैंड है, इंग्लैंड बहुत सारे जगह पे, ब्रिटिश एम्पायर बहुत सारे ओवरसीज में, वर्ल्ड में बहुत सारे जगह पे, यहाँ पे एक पिक्चर है, देखो यहाँ नीचे में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने एक पिक्चर लगा दिया है जिससे आप ये देख सकते हो रेड कलर में जहाँ जहाँ पे, ये सेवनटीन सेंचुरी की कहानी है, जहाँ जहाँ पे रेड आप देख रहे हो ना, वहाँ वहाँ पे ब्रिटिश का, ब्रिटिश एम्पायर बेसिकली वो सब जगह को एक्वायर कर लिया। तो जहाँ ब्रिटिश एम्पायर एक्वायर कर लिया जगहों को, तो वहाँ पे क्या स्टार्ट हो गया फिर से, अब जहाँ पे ब्रिटिश का कॉलोनी हो गया, यहाँ से जो भी अपील था, ठीक है, यहाँ से जो भी अपील्स था, देखो कहाँ गया पेन, अब देखो जैसे मान लो कि एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं यहाँ का, यहाँ पे जो अपील्स था यहाँ से जाने लगा ये इंग्लैंड, ठीक है। तो सेवनटीन सेंचुरी में बहुत सारा कॉलोनीज होने लगा, धीरे धीरे ब्रिटिश एम्पायर और भी ज़्यादा कॉलोनीज को पूरे वर्ल्ड में एक्वायर करने लगा, बहुत तेज़ी से बढ़ने लगा। तो किंग के पास क्या होने लगा, अपील्स ज़्यादा से ज़्यादा आने लगा कॉलोनीज के पास से। तो फिर क्या करा जाता है फिफ्टीन सेवेंटी टू में, देखो कहाँ गया पेन, फिफ्टीन सेवेंटी टू में, फिफ्टीन सेवेंटी टू में जो जो जुडिशियल फंक्शंस वाला काम था वो किसको दे दिया जाता है, Privy Council को। अभी मैंने आपको थोड़ा देर पहले यहाँ तो बताया ही था, फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में आपने देखा था ऑर्डिनेंस आता है और ये ऑर्डिनेंस किंग को एग्जीक्यूटिव काम और जुडिशरी वाला काम किसको दे देता है, judicial committee of the Privy Council, basically Privy Council को आ जाता है, ठीक है, आप इसको ध्यान रखिएगा। तो सेवनटीन सेंचुरी में जो इतना सारा कौन, इतना सारा एरिया पे जो ब्रिटिश एम्पायर जो एक्वायर करने लगा, ब्रिटिश जो इतना सारे जगह पे को कॉलोनीज बनाने लगे, अब वहां से भी जितना सारा अपील आता था वो कहाँ पे जाता था सर, वो Privy Council में जाता था। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, है ना। देखो फिफ्टीन सेवेंटी टू की ही मैं बात बता देता हूँ आपको। Privy Council में, Privy Council के पास देखो जुडिशियल काम देने लगा, जुडिशियल काम किसको पास आने लगा भाई, जुडिशियल काम आने लगा Privy Council के पास। और Privy Council को, Privy Council में एक कमेटी बनाया गया, ठीक है, एक कमेटी बनाया गया, उस कमेटी का नाम रखा गया Judicial Committee of the Privy Council, Judicial Committee of the Privy Council, और इसको हाईएस्ट अपीलेट इंस्टीट्यूशन बोला गया। ठीक है, जो भी ब्रिटिश कॉलोनी का, जो भी ब्रिटिश कॉलोनी का अपील आएगा वो सब कहाँ जाएगा, Judicial Committee of the Privy Council. तो बेसिकली कहाँ पे जाएगा, Privy Council में, आप उसको ध्यान रखिएगा। और 1526 मतलब सिक्सटीन सेंचुरी में, सिक्सटीन सेंचुरी में किसका उदय हुआ भाई, किसका, आप फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में Privy Council का ओरिजिन हुआ। ठीक है, इसके ओरिजिन में यदि आप जाओगे तो इसके ओरिजिन उतना ही पुराना है जितना पुराना नॉर्मन्स का हिस्ट्री है, आप उसको ध्यान रखना। अब हम लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे nature and extent of the Privy Council jurisdiction. अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, अभी तक ने हम लोगों ने पढ़ा <clears throat> अभी हम लोगों ने पढ़ा Privy Council का ओरिजिन, Privy Council कैसे ओरिजिन हुआ नॉर्मन्स के टाइम से, नॉर्मन्स के बाद फिर आपने हेनरी में देखा दोनों जुडिशियल काम दे दिए उसको, फिर फिफ्टीन सेंचुरी में सबसे ज़्यादा डेवलप हुआ। फिर उसके बाद आपने देखा एक ऑर्डिनेंस आया था, जिस ऑर्डिनेंस के द्वारा क्या करा गया, डिस्टिंग्विश कर दिया गया। चलो भैया एग्जीक्यूटिव काम है, ये किसके हाथ में चला गया, किंग के हाथ में, और जुडिशियल काम है तो इसको कौन देखेगा, Judicial Committee of the Privy Council. और इस टाइम पे क्या होने लगा, सेवनटीन सेंचुरी, फिफ्टीन सेंचुरी, एटीन सेंचुरी में बहुत ज़्यादा फैल गया ब्रिटिश एम्पायर, और उन सारे कॉलोनी से जो केसेस आता था वो सब कहाँ जाता था, Privy Council. बस आपको इतना ध्यान रखना, एग्जाम में इतना ही लिखना आप, आपको पूरा मार्क्स आएगा। देखो नेचर यदि आपको समझना है, नेचर यदि आपको समझना है, आपको यदि नेचर समझना है Privy Council का और एक्सटेंट समझना, तो उसके लिए एक केस है यहाँ पे, इस केस को आप समझो, इस केस को समझ जाओगे तो आपको नेचर समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो ये केस था हल वर्सेस मैकिना, ठीक है, मैकिना, हाँ मैकिना, थोड़ा नाम देख लेना आप। हल वर्सेस मैकिना एक केस है, Privy Council का ही है, ऐसे आता था पीसी, केस नंबर 406 पीसी, ऐसे करके केस होता था ये। खैर इस केस में Privy Council क्या ऑब्जर्व करता है, Privy Council क्या बोलता है, देखो Privy Council का ये लिखा हुआ, ये मैंने नहीं लिखा है खुद से। Privy Council क्या बोलता है, Privy Council ऑब्जर्व क्या करता है इस केस में कि we are not ministers in real sense, we are not minister in real sense, we are a committee of privy councillor. मतलब हम लोग मिनिस्टर्स नहीं है रियल सेंस में, कौन है हम लोग, हम लोग एक कमिटी हैं, हम लोग बहुत सारे कुछ काउंसिलर का, हम लोग कुछ काउंसिलर का हम लोग कमिटी है, सिंपल, हम लोग कुछ काउंसिलर का कमिटी है जो कि हम लोग एक्टिंग कर रहे हैं, क्या चीज का भाई, जज का, हम लोग एक्टिंग कर रहे हैं किस चीज का, जज का, जो कि हम लोग क्या करते हैं, his majesty मतलब किंग या बोल लो आप क्राउन, ठीक है। क्राउन को हम लोग काम करते हैं एडवाइस देने का। किसका काम करते हैं सर? एडवाइस देने का, सिंपल। इस केस में Privy Council क्या ऑब्जर्व करता है, we are not ministers. Real sense में हम लोग मिनिस्टर्स नहीं है, हम लोग बस एक कमिटी है प्रिवी काउंसिलर्स का। हम लोग एक कमिटी, हम लोग बहुत सारे काउंसिलर हैं, हम लोग मिलके एक्टिंग करते हैं जज होने का, और हम लोग his majesty को एडवाइस देते हैं। सिर्फ किस चीज के लिए? ओनली जुडिशियल स्पिरिट के लिए। यहाँ तक I hope आपको कोई क्लियर होगा, ये पूरा क्लियर होगा। देखो यहाँ से क्या देखने को हम लोग को नजर आता है, हम लोग जो भी पढ़े हैं, हम लोग ये तो पढ़े हैं अभी तक हाईएस्ट अपीलेट जो था, हाईएस्ट अपीलेट कोर्ट आप देखो अभी तक किसके पास है हाईएस्ट? कोई आपसे पूछ ले अभी तक हाईएस्ट इंस्टीट्यूशन, जैसे एटीन सेंचुरी की हम लोग मान लो बात कर रहे हैं, ठीक है, highest appellate institution Privy Council, ये तो हम लोग जानते हैं Privy Council highest, sorry highest appellate institution हो गया Privy Council, ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं, लेकिन Privy Council वाले क्या बोल रहे हैं कि हम लोग मिनिस्टर्स नहीं है रियल सेंस में, हम लोग एक, अ, तीन चार लोगों का काउंसिलर है जो कि हम लोग एक्ट कर रहे हैं एज ए जज का, और हम लोग काम करते हैं his majesty को एडवाइस देने का, ठीक है। और यहाँ से हम लोग को तो पता हाईएस्ट अपीलेट कौन है भाई, हाईएस्ट अपीलेट है, हाईएस्ट अपीलेट है Privy Council, ये हम लोग को दिखता है। लेकिन देखो, this would been seen that the Privy Council was the last court or the apex court of appeal for colonies and dominions. देखो जो भी ब्रिटिश कॉलोनीज है उनके लिए क्या देखता है, लास्ट अपील कहाँ है, लास्ट अपेक्स सबसे बड़ा कोर्ट उनके लिए क्या है, सबसे लास्ट अपील कोर्ट कौन सा है, Privy Council. सिंपल है, Privy Council है। लेकिन decisions of the council was always in the form of advice, always in the form of advice and not as a final order as in the case of other courts. देखो अदर कोर्ट्स में क्या होता था, वो फाइनल डिसीजन देते, मान लो सुप्रीम कोर्ट कोई डिसीजन देगा तो वो फाइनल डिसीजंस देगा। लेकिन ये लोग जो होते थे Privy Council वाले, ये क्या करते थे, ये जो भी डिसीजंस देते थे ना वो तो फाइनल होता नहीं था, वो his majesty को मतलब किंग को ये लोग क्या करते थे, एडवाइस देते थे, एडवाइस देने का काम करते थे। वही चीज लिखा हुआ है। देखो ऐसा दिखता है जैसे मान लो हम लोग ब्रिटिश कॉलोनी में हम लोग के लिए हाईएस्ट अपीलेट कोर्ट कौन सा हुआ, Privy Council, ऐसा हम लोग को दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि Privy Council जो डिसीजंस देता है वो फाइनल डिसीजन नहीं होता है, वो क्या होता है, जस्ट लाइक एन एडवाइस, वो एक तरह का एडवाइस होता है जो कि वो किसको देते हैं, वो किंग को देते हैं, his majesty को देते हैं। यही चीज लिखा हुआ है बस।
चलो अब हम लोग देखेंगे formation of the Judicial Committee of Privy Council. आपने अभी देखा था ना Privy Council, Privy Council को आपने देखा था अभी, Privy Council का एक Judicial Committee होता था, आपने देखा था ना Judicial Committee. और आपने ये देखा था जो Privy Council का Judicial Committee था, Privy Council का Judicial Committee था। अब आप खुद सोचो एटीन सेंचुरी के पास जहां ब्रिटिश एम्पायर इतना ज़्यादा ग्रो कर गया, इतना ज़्यादा, यहाँ पे एक पिक्चर्स मैंने मेरे जस्ट नीचे लगा कर रखा है, आप यहाँ देख सकते हो, इतना सारे एरिया में ब्रिटिश एम्पायर फैला हुआ, एक्सपैंड कर गया। एटीन सेंचुरी का ये मैप है, आप इस मैप को देखो, आपको आइडिया लगेगा कि हाँ यार सच में इतना ज़्यादा एक्सपैंड कर लिया ब्रिटिश एम्पायर। और जब ब्रिटिश एम्पायर इतना एक्सपैंड कर लिया, हर एक कॉलोनी से बहुत ज़्यादा Judicial Committee के पास, प्रिवी, प्रिवी, Privy Council का जो भी Privy Council के पास बहुत सारा क्या आ रहा होगा, अपील आ रहा होगा, क्या आ रहा होगा, अपील आएगा, अपील आ रहा होगा। वही चीज लिखा हुआ है, the work load on the Privy Council committee grew as the British Empire expanded in the eighteen century, है ना। अब देखो यहाँ पे, जैसे मान लो ये नीचे में मैंने आ, समझने के लिए एग्जाम्पल के लिए लगा रखा है। अब देखो ये मान लो कि काउंसिल है, ठीक है, ये मान लो Privy Council है, ये जो आप कुछ मेंबर्स को देख रहे हो ना, ये मान लो Privy Council है। इसमें जो काउंसिलर है, <clears throat> इसमें जो ज़्यादातर काउंसिलर थे ना, Privy Council में जो ज़्यादातर काउंसिलर थे वो काउंसिलर लेमेन थे। आप बोलोगे सर लेमेन क्या होता है? लेमेन थे। और ये जो ये लोग मीटिंग जो करते थे ना, ये लोग केस सुनने के लिए मीटिंग जो करते थे, ये साल में नौ से दस बार ही करते थे। मतलब आप मान लो एक डेढ़ महीना पे एक बार ये लोग बैठते थे और उसके बाद मतलब जो भी फैसला वैसला होता था वो ये लोग कर देते थे। और इसमें जो काउंसलर होते थे, ये लोग जो आप देख रहे हो, ये लोग लेमैन होते थे। मतलब पर्टिकुलर किसी फील्ड का जो नॉलेज, जैसे मान लो इनका काम है Judicial Committee है ये लोग, तो इनको जुडिशरी का नॉलेज होना चाहिए, लेकिन उस फील्ड का इनको पास उतना कुछ ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं था, कोई नॉलेज था नहीं, इसीलिए इनको बोला जाता था लेमेंस। जो काउंसलर होते थे Privy Council, उनके पास law का उतना ज़्यादा कोई नॉलेज नहीं होता था, law के ये लोग एक्सपर्ट, लीगल एक्सपर्ट बेसिकली ये लोग नहीं होते थे। देखो ली, बिना लीगल एक्सपर्ट हुए ये लोग कानून सुनते थे। अब बताओ कैसे, आप खुद सोचो, जिनके पास लीगल एक्सपर्टीज ही नहीं है वो अपील सुन रहा है, ब्रिटिश कॉलोनी से अपील जो आ रहा है वो सुन रहा है, आ, इनके पास खुद ही नहीं है लीगल एक्सपर्टीज। अब बताओ आप, है ना। तो ये प्रॉब्लम देखा तो एक पर्सन थे लॉर्ड, यहां पे देखो लॉर्ड ब्रूगम, ठीक है, जो भी प्रोनाउंसिएशन मेरा थोड़ा सा गलत होता है बट आप देख लेना अपने हिसाब से। इस चीज को जब ये देखता है, अरे भाई ये लोग Judicial Committee है Privy Council का, यहाँ पे देखते थे कि Privy Council है, यहाँ पे अपील आता है, लेकिन ये लोग ही खुद लीगल एक्सपर्ट नहीं है। तो इस चीज को ये अपने स्पीच में लॉ रिफॉर्म पे इनका स्पीच था, ठीक है, लॉ रिफॉर्म पे, लॉ में कैसे सुधार हो, इस पे ये एक स्पीच देते हैं। कहाँ पे? हाउस ऑफ the common में। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? लॉर्ड ब्रूगम की बात कर रहे हैं। ये लॉ रिफॉर्म पे स्पीच देते हैं हाउस ऑफ कॉमन में, और वहां पे इस चीज को Privy Council को बहुत क्रिटिसाइज करते हैं। जैसे इनका स्पीच होता है 1828 में, कब होता भाई? 1828 में। तो उसके बाद ब्रिटिश पार्लियामेंट जब इनका स्पीच सुना, देखा, ये क्रिटिसाइज करते हैं, और ब्रिटिश पार्लियामेंट इस चीज को एक्सेप्ट किया कि हाँ ये चीज गलत है, इनका जो प्रोटेस्ट, ये जो प्रोटेस्ट कर रहे थे इस चीज की, ये सही था प्रोटेस्ट। तो इस पे क्या करते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट, एक एक्ट लाती, एक कानून लाती है, Judicial Committee एक्ट 1833। एक एक्ट लाती है 1833, Judicial Committee एक्ट 1833। ये किसके द्वारा लाया जाता है? ब्रिटिश पार्लियामेंट के। किसके रिस्पॉन्स में? ये जो लॉर्ड ब्रिंगम जो, सॉरी, लॉर्ड ब्रुगम जो क्रिटिसाइज करते हैं हाउस ऑफ कॉमन्स में, इसी को देखते हुए, इसी के रिस्पॉन्स में Judicial Committee एक्ट 1833 लाया जाता है। अब इसमें ये बोला गया, इसमें ये बोला गया, अब क्या होगा, परमानेंट कमिटी का फॉर्मेशन होगा, <clears throat> फॉर्मेशन होगा परमानेंट कमिटी का। अब इसमें जो भी अपील्स आएगा, देखो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो, ये जितने भी मेंबर देख रहे हो, अब इनके पास जो अपील आएगा, अब जो नया कानून लाया गया है, एक मिनट देखो, ऑन अगस्त 14 1833, ठीक है। देखो ये जो आप काउंसिल देख रहे हो ना, ये काउंसिल में अब जो भी लोग होंगे वो कैसे होंगे, लीगल एक्सपर्ट। 1833, 1833 का जो कानून था, ये क्या चीज का फॉर्मेशन करता है? ये फॉर्मेशन करता है permanent committee of legal expert. अब एक परमानेंट कमिटी का फॉर्मेशन होगा, किस चीज का परमानेंट कमिटी? लीगल एक्सपर्ट का। अब ये लीगल एक्सपर्ट क्या करेंगे? नाम से क्लियर, लीगल एक्सपर्ट और काउंसिल में क्या करेंगे भैया? लीगल एक्सपर्ट काउंसिल में क्या करेंगे? जो भी अपील आएगा इनके पास, ब्रिटिश कॉलोनी से जो भी अपील आएगा, इन सब कॉलोनी से जो भी अपील आएगा इनके पास, ये अपील सुनेंगे, ऑब्वियसली ये अपील सुनेंगे, है ना। तो 14 अगस्त 1833 को Privy Council वाज एस्टैब्लिश, और यहाँ पे 1833 में 14 अगस्त को Privy Council को एक और चीज का ताज मिलता है, लास्ट कोर्ट ऑफ अपील। अब देखो, यदि यहाँ पे अपील आता है तो थोड़ा जायज लगता है कि हाँ चलो भाई, इन लोगों को थोड़ा सा लॉ का नॉलेज है, लीगल एक्सपर्ट है, यहाँ पे यदि किसी भी तरह का अपील जा रहा है तो अब थोड़ा हम लोग को भी जायज लग रहा है। आप खुद में सोचो ना, यदि आपको लॉ का ज्ञान नहीं है और आपको मैं Privy Council में बिठा दूं तो आप क्या करोगे वहां पे?
खैर हम लोग आगे बढ़ाते हैं और हम लोग यहाँ पे क्या देख लिए, formation of judicial committee of the Privy Council. Privy Council का एक Judicial Committee का फॉर्मेशन हुआ, परमानेंट Judicial Committee का, और उस Judicial Committee में कैसे लोग होंगे, लीगल एक्सपर्ट होंगे। अब आप पढ़ोगे composition of the Judicial Committee of Privy Council. अभी आपने देखा एक एक्ट आया था 1833 का एक्ट, Judicial Committee एक्ट। उस कमिटी, उस एक्ट से Judicial Committee का फॉर्मेशन होता है Privy Council का। Privy Council का Judicial Committee का फॉर्मेशन किस एक्ट से होता है, Judicial Committee एक्ट 1833। देखो इसी एक्ट में एक चीज और क्या था, देखो ये एक्ट तो आया ही था ना Privy Council को चेंज करने के लिए, Privy Council में सुधार लाने के लिए। तो इस एक्ट में एक चीज और था कि Judicial Committee जो होंगे, Judicial Committee का कोरम होगा, और ये कोरम में कितने लोग होंगे, 4। Privy Council का Judicial Committee में कोरम जो फॉर्म होगा, इस कोरम में कितने मेंबर होंगे, 4। अब देखो 4 मेंबर होंगे, तो अब जो Judicial Committee होगा, Judicial Committee जो होगा Privy Council का, जो अपील सुनता है वेरियस ब्रिटिश एम्पायर का, ब्रिटिश कॉलोनीज का जो अपील सुनता है, अब उसका कंपोजिशन क्या होगा, Privy Council में कितने लोग होंगे, तो आप ध्यान रखना 4 लोगों का कोरम होगा, ठीक है। I hope ये क्लियर होगा। अब ये कमिटी देखो किसका किसका बना हुआ होगा। सबसे पहला कौन होंगे भैया, देखो यहाँ नीचे मैंने लिख भी दिया है, फर्स्ट, फर्स्ट में होंगे, देखो यहाँ पे फर्स्ट में कौन है, प्रेसिडेंट ऑफ द, यहाँ पे देखना, देखो यहाँ पे president of the Privy Council, दूसरा में कौन होंगे, लॉर्ड हाई चांसलर, तीसरा और चौथा। तो मतलब 2 लोग जो बच गए, इन 2 लोगों को कौन अपॉइंट करेगा, इन दोनों लोग जो बच गए, देखो 2 अदर्स जो प्रिवी काउंसिलर बच गए हैं उसको कौन अपॉइंट करेगा, उसको अपॉइंट करेगा किंग। कौन अपॉइंट करेगा, 2 तो ये फिक्स हो गए, president of the Privy Council और दूसरा Lord high chancellor. Lord high chancellor वहां पे एक पोस्ट होता होगा उस टाइम पे उसको, और 2 अदर मेंबर्स जो बच गए उसको कौन अपॉइंट करेगा, उसको किंग अपॉइंट करेगा, ठीक है। 2 अदर जो प्रिवी काउंसिलर बच गए उसको किंग अपॉइंट करेगा। अब अपॉइंट कहां से करेगा किंग, तो इन 9 लोगों को जो आप देख रहे हो इनसे अपॉइंट करेगा। ये हो सकते हैं, आप पढ़ लेना इसको, सारों का नाम पढ़ लेना, ठीक है। First Lord commissioner of the greatest seal of Britain, ये सब पढ़ लेना। Chief justice of the जज of the King's Bench court, master of roll, vice chancellor of England, chief justice और जजेस of the court of the common pleas, ऐसे करके पढ़ लेना। Chief baron of the court of exchequer, सब पढ़ लेना आप यहाँ पे। ऐसा कुछ इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है, बट ये आप ध्यान रखना, कोरम जो था Judicial Committee का Privy Council का वाज 4, उसमें president of the Privy Council, जज सॉरी लॉर्ड हाई चांसलर, ये पढ़ लेना। और 2 जो अदर प्रिवी काउंसिलर होते हैं तो उसको कौन अपॉइंट करेगा, उसको अपॉइंट करेगा उसको, उसको प्रोवाइड कौन करेगा? ये कमिटी, देखो ये कमिटी है, यहाँ पे मैंने पिक्चर लगाया ना, चार लोगों का कमिटी दिख रहा है आपको, दो तो फिक्स हो गया अपने पास। ये दो लोग को प्रोवाइड कौन करेगा? ये दो लोग को, ये दो लोग को प्रोवाइड किंग करेगा। और कहाँ से? इन लोगों में से। चलो अब थोड़ा सा हम लोग देखेंगे अपील्स फ्रॉम इंडिया। <clears throat> ये जो टॉपिक अपील्स फ्रॉम इंडिया, इसको मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा मैं इस पर थोड़ा डिटेल डिस्कशन करूंगा। थोड़ा मैं टाइम देख लेता हूँ कि कितना मिनट का ये हो गया है, तो जितना टाइम हुआ होगा उस हिसाब से मैं इसको थोड़ा डील करूंगा। यदि टाइम कम होगा अपने पास, क्योंकि मैं ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता हूँ इसको, तो उस हिसाब से हम लोग इसको डील करेंगे, ठीक है। देखो थोड़ा सा अभी मैं बताता हूँ, फिर ये फर्स्ट पॉइंट से मैं आपको थोड़ा डील करना चाहूँगा, ठीक है। देखो अपील्स फ्रॉम इंडिया नाम से ही क्लियर है। Privy Council, देखो जो भी ब्रिटिश कॉलोनी था उनके लिए एक तरह का एपिलेट कोर्ट था, उसमें भी हाईएस्ट एपिलेट कोर्ट था Privy Council, यहाँ पे अपील्स जाता था। तो ऑब्वियसली ये सर इंडिया से भी अपील जाता होगा यहाँ पे, क्योंकि हम लोग भी ब्रिटिश के कॉलोनी थे, है ना। तो appeal from the court in India, that is, देखो इंडिया से जो कोर्ट, इंडिया में जो कोर्ट था तभी कौन कौन सा कोर्ट चलता था? क्राउन कोर्ट और कंपनी कोर्ट। हम लोगों ने पढ़ा था high courts of India act 1861, वहां भी पढ़ा था हमने, दो तरह का कोर्ट्स होता था, ड्यूअल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स चलता था, क्राउन कोर्ट और कंपनी कोर्ट। क्राउन कोर्ट में कौन होता था? सुप्रीम कोर्ट, और कंपनी कोर्ट में सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत। तो मतलब इन सब जगहों से जो भी केसेस होता था वो कहाँ जाता था अपील के लिए? Privy Council में, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला appeal, appeal from mayor courts of 1726। तो मतलब पहला अपील से हम लोग पढ़ेंगे, मेयर कोर्ट से अपील जाता था कहाँ पे सर? Privy Council. देखो अपील जो है मेयर कोर्ट से जाता था Privy Council में, आपने ये पढ़ा था। <clears throat> देखो और सबसे पहली बार Privy Council, Privy Council से, Privy Council में बेसिकली अपील करने का, अपील करने का जो सबसे पहली बार इंडियंस को, हम इंडियंस को जो फर्स्ट टाइम बोल सकते हो आप, जो ये जुरिस्डिक्शन मिला, एक नहीं ऐसे बोल सकते हो आप, Privy Council में अपील करने का जो पावर है एक तरह का बोल लो, सबसे पहले इंडियंस को कब मिला था? 1726 में, ठीक है। 1726 में आपको याद होगा एक चैप्टर आया था, चैप्टर ऑफ 1726। उस चैप्टर के द्वारा हम लोगों को सबसे पहली बार ये अपील करने का मौका मिला, <clears throat> मतलब अवेलेबल हो सका हम लोगों के लिए, इंडियंस के लिए फर्स्ट टाइम, और इस चैप्टर के द्वारा। और इसी चैप्टर के द्वारा थ्री प्रेसिडेंसी टाउन में मेयर कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। याद करो मद्रास, कलकत्ता एंड बॉम्बे, ये तीनों प्रेसिडेंसी टाउन में मेयर कोर्ट्स बना था। और यहाँ से अपील कहाँ जा सकता है? Privy Council.
I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं हो आपको। अब देखो अपील में कौन जाता था, यदि कोई केस आपका, किसी केस का वैल्यू थाउजेंड, थाउजेंड पगोड़ा से ज़्यादा है तो उस केस में आप यहाँ पे काउंसिल, Privy Council जा सकते हो। आपको लेकिन ध्यान क्या रखना है, यदि गवर्नर, गवर्नर के काउंसिल से आपको जो भी डिसीजंस मिला है उसके विद इन कितने दिन में जाना है, 14 डेज में। जो भी आपका जजमेंट मिला आपको, जजमेंट के फोर्टी दिन के अग-, फोर्टी, फोर, <laughs> फोर्टीन डेज के विद इन में आपको जाना पड़ेगा अपील में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे appeal from the Supreme Court of Calcutta under the Regulating Act of 1773। देखो आपको पता है फोर्ट विलियम जिसको आप बोलते हो कलकत्ता, <clears throat> यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट था, Regulating Act of 1773 and the judicial charter of the 1774, इसमें प्रोविजन था सुप्रीम कोर्ट का तीनों प्रेसिडेंसी टाउन में, आपको ध्यान होगा तीनों प्रेसिडेंसी टाउन उस टाइम भी याद होगा, मद्रास, कलकत्ता एंड बॉम्बे, ये तीनों प्रेसिडेंसी टाउन में प्रोविजन क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट। और सुप्रीम कोर्ट से जो भी अपील करना है आपको, सुप्रीम कोर्ट से यदि अपील करने जाना है तो आपका डिस्प्यूट का यदि अमाउंट वैल्यू थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर है तो आप थाउजेंड पगोड़ा बोलो, थाउजेंड पगोड़ा से ऊपर है तो आप यहाँ पे जा सकते हो। ये आपने पढ़ा था सुप्रीम कोर्ट के केस में। अब लेकिन यहाँ पे एक चीज़ अच्छा क्या हुआ था, वहाँ पे आपने देखा ना सिक्स सिक्स, यहाँ पे आपने देखा फोर्टीन डेज के अंदर आपको जाना पड़ेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से यदि आपको अपील करने जाना है तो आप विद इन सिक्स मंथ तक जा सकते हो, सिक्स मंथ, ठीक है, सिक्स मंथ तक आप अपील कर सकते हो। उसके बाद हम लोग देखें, अच्छा देखो ये तो मैंने आपको बता दिया सिविल केस में थाउजेंड पगोड़ा तक, थाउजेंड पगोड़ा तक आपको सिविल केस में, लेकिन यदि कोई क्रिमिनल केसेस है तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट के पास डिस्क्रिप्शन पावर होता था, यदि वो चाहेगी तो आपको, देखो उस टाइम पे क्या होता था ना, आपको एक सर्टिफिकेशन करना पड़ेगा, जो भी आपका केस है यदि वो सर्टिफिकेशन हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, हाँ कि ये केस अपील में जाने के लायक है, तो आपको अपील में जाने का मिलेगा, नहीं तो आप नहीं जा सकते हो। क्रिमिनल केस में ऐसा था, क्रिमिनल केस में सुप्रीम कोर्ट का डिस्क्रिप्शन था, वो चाहे तो आपको अलाउ कर सकती है अपील के लिए और वो चाहे तो अपील के लिए आपको अलाउ नहीं कर सकते, आप अपील में Privy Council नहीं जा सकते हो। ये एक थोड़ा इंपॉर्टेंट बात है, सेकेंड नंबर में आप इसको ध्यान रखना। थर्ड क्या पढ़ने वाले हम लोग, appeal from the recorder court under the act of 1797।
देखो मेयर कोर्ट्स कहाँ कहाँ था, मद्रास, बॉम्बे, और इसी में एक कोर्ट्स का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1797 में, रिकॉर्डर कोर्ट्स का, ठीक है, रिकॉर्डर कोर्ट्स का। यहाँ तक आपको शायद थोड़ा थोड़ा ध्यान होगा, नहीं ध्यान है तो इस केस में भी आप अपील में कहाँ तक जा सकते हो, यदि आपका अमाउंट का वैल्यू थाउजेंड पगोड़ा से ज़्यादा है तो आप अप्लीकेशन लगा सकते हो, आप जा सकते हो अपील के लिए, ठीक है। और एक आप पढ़े थे सदर अदालत, जिसमें कि आप दो तरह का अदालत पढ़े थे, सदर दीवानी और एक में पढ़े थे निज़ामत। निज़ामत हो गया आपका क्रिमिनल और दीवानी हो गया सिविल। ये दो तरह का आप यहाँ पे पढ़े थे। इसमें भी यदि आपका सब्जेक्ट मैटर का वैल्यू सिविल केसेस में फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है तो उसमें जा सकते हो आप। फिर आप पढ़े थे इसमें भी यदि सदर अदालत को ऐसा लगता है कि ये केस अपील में जाने के लायक है और वो परमिशन देती है तो ही आप जा सकते हो, अदरवाइज आप अपील में नहीं जा सकते हो। यही सेम चीज़ कहाँ भी था, सदर अदालत में भी, ठीक है। आप इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। Appeal from federal court, federal court को भी देखना है क्या? और देखो फेडरल कोर्ट का जो एस्टैब्लिशमेंट है इंडिया में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा, और उसमें भी कौन सा act, government of India act 19, अच्छा इसमें लिख देता हूँ मैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। और यहाँ से भी अपील जो होगा <clears throat> कहाँ जा सकता है, Privy Council में, ठीक है। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं role of Privy Council in the development of law in India. मतलब इंडिया में law का डेवलपमेंट में, इंडिया में जो law का डेवलपमेंट हुआ उसमें Privy Council का क्या रोल रहा। देखो बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा होगा। कैसे, देखो इंडिया में जो law डेवलप हुआ है आपको पता है कहीं ना कहीं वो इंग्लिश कॉमन लॉ से डेवलप हुआ है, और इंडिया में बहुत सारा केस जाता था अपील के लिए Privy Council, और जो Privy Council में उस पर जजमेंट होता था ना वो इम्पॉर्टेंट होता था इंडियन लॉज के लिए। बहुत सारा अभी भी Privy Council का ऐसा law है जो इंडिया में चलता है, तो मतलब कहीं ना कहीं Privy Council का तो इंडिया के law के डेवलपमेंट में रोल है। कैसे, हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। पहले तो आपने देखा कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डेवलपमेंट इंडिया के। बुक में तीन चार पाँच पॉइंट है, आप भी देख सकते हो, यहाँ भी लिख दिया है मैंने, जैसे कि इंडियन और इंग्लिश लीगल सिस्टम में एक ब्रिज का काम करता है। ये सब तीन चार पॉइंट आप ना जब आंसर राइटिंग करोगे तो वहाँ पे ये आप डाल सकते हो, ठीक है। और बहुत सारा कॉमन लॉ का जो इंडिया में प्रिंसिपल है ना, फाइन प्रिंसिपल, उसको डेवलपमेंट में कौन हेल्प करता है सर? उसको हेल्प करता है Privy Council. बहुत सारे को डेवलपमेंट में हेल्प किया है, बस आप इसको ध्यान रखना। और बहुत सारे हमारे इंडिया में जो लॉ का कोडिफिकेशन हुआ है उसमें भी बहुत सारे इंडियन लॉज के कोडिफिकेशन में Privy Council का थोड़ा ना थोड़ा हाथ है, है ना। और उसके बाद आपने देखा कि ये एक कनेक्टिंग लिंक बनाता था किसके बीच में, सदर अदालत और सुप्रीम कोर्ट के बीच में, ठीक है, जो कि उस टाइम में इंडिया में हाईएस्ट कोर्ट होता था। यहाँ तक I hope कोई प्रॉब्लम ना हो। इसी तरह के और legal awareness videos के लिए, लॉ लेक्चर के लिए आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। <clears throat> अब हम लोग पढ़ने वाले हैं ड्रॉबैक, है ना, drawback of the Privy Council. ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ड्रॉबैक ऑफ <clears throat> Privy Council. देखो ये बहुत इजी है, ड्रॉबैक ऑफ, यदि आप इतना दूर तक पढ़ते आए हो तो ये आपको इजी लगेगा। <clears throat> चलो, drawback of the Privy Council. देखो हम लोग पढ़ने वाले हैं ड्रॉबैक कि क्या क्या डिफेक्ट था Privy Council का, एक तरह का हम लोग डिफेक्ट पढ़ने वाले हैं। देखो बहुत सारा कंट्रीब्यूशन तो है लॉ के डेवलपमेंट में, लिंक करता था सदर अदालत सुप्रीम कोर्ट को, ये सब सब आपने पढ़ चुका है। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं ड्रॉबैक क्या क्या था Privy Council का इंडिया में। तो देखो आप सिंपल जानते हो, इंडिया में हम लोगों के बारे में इंडियंस ज़्यादा अच्छा जान पाएंगे कि इंग्लिश में, आप बताओ मेरे को। लेकिन Privy Council में ज़्यादातर लोग कौन थे? इंग्लिशमैन। ज़्यादातर लोग कौन थे? ज़्यादातर क्या सब इंग्लिशमैन ही थे, है ना। और जिनको Indian laws, Indian rules, Indian customs के बारे में कुछ भी आइडिया दूरों दूर तक नहीं होगा, है ना। हम लोग इंडियंस का क्या रूल्स है, रेगुलेशन है, क्या ट्रेडिशन है, कुछ आइडिया होगा उनको? कुछ भी नहीं होगा, सिंपल है। और ज़्यादातर लोग इंग्लिशमैन ही भरे हुए थे जिनको कोई आइडिया नहीं था इंडियन रूल्स रेगुलेशन का। और देखो दो, ये तो पहला हो गया बहुत लंबे समय तक के लिए। लास्ट में कुछ लोगों को जोड़ा गया Privy Council में, जब आप पढ़ोगे तो वहां पता चलेगा आपको। खैर देखो Privy Council इंडिया में तो था नहीं, ये कहाँ पे था? इंग्लैंड में। तो यहाँ पे जो कॉमन मैन थे इंडिया में, तो उनके लिए यहाँ को अप्रोच करना, Privy Council में जाना बहुत, अ, डिफरेंट बात है, बहुत दूर की बात है। दिल्ली तो लोग जा नहीं पाते हैं, Privy Council क्या जाएंगे। तो कॉमन पीपल्स जो इंडिया में होंगे उस टाइम पे, उनके लिए बहुत इनकन्वीनियंट होगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा Privy Council में जाना, क्योंकि वो कहाँ है? इंग्लैंड में है, है ना।
I hope यहाँ अब इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा ऐसा, वही है यहाँ पे जो पुअर मैन होंगे इंडिया में उनके लिए जस्टिस पाना यहाँ से बहुत डिफिकल्ट होगा। और इसी तरह के आपको और legal awareness videos के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हो। आपने यहाँ तक देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video. इसी तरह के Law Lecture यदि आपको चाहिए तो आप कमेंट करो कौन से टॉपिक पे वीडियोस चाहिए, मैं आगे ऐसे टाइम निकाल के आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा। देखो रात बहुत हो गया, देखो मैं दिखाता हूँ आपको टाइम। देखो दो बजने में बस एक मिनट लेट है। रात के एक बजे उठ के एक घंटा का वीडियो शूट करना बहुत डिफिकल्ट है, ठंडी के टाइम है, फिर भी तुम लाइक नहीं करते हो, शेयर नहीं करते हो, तो कितना ख़राब बात है, है ना। तो प्लीज़ यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करो, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करो। और किस वीडियो पे, किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप मुझे बताओ। ये मेरा Instagram हैंडल है, किसी भी तरह का डाउट हो तो आप यहाँ मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। ये मेल है, किसी भी तरह का बिजनेस मेल करना आप यहाँ कर सकते हो। ये मेरा WhatsApp है, यहाँ भी डॉट पूछ सकते हो आप मेरे से। और सबसे इम्पॉर्टेंट Lawyer Prashant, जब आप टेलीग्राम पे लिखोगे तो वहाँ पे जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। Thank you so much once again for watching.